हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज सुबह की 12 बड़ी अपडेट्स, 12 बड़ी खबरें आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। और आज है 6 जनवरी 2021 बुधवार। दोस्तों आज की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ, जैसा कि आप थंबनेल के ऊपर देख ही रहे होंगे। तो इसके अलावा और भी अपडेट्स जो हैं आपको वीडियो में दिख जाएंगे, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। अगर आप स्किप करोगे तो हो सकता है बीच में से आपसे कोई अपडेट छूट जाए, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा एंड तक। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहली अपडेट से। तो 4 जिलों से हटा रात्रि कर्फ्यू, सूबे में 100% सवारियों के साथ दौड़ेंगी बसें। हिमाचल कैबिनेट के फैसले, चुनाव आयोग की बैठकों में आ सकेंगे 50 से ज़्यादा लोग, सरकारी दफ्तरों में 6 दिन कार्य दिवस बहाल। तो हिमाचल प्रदेश में कोरोना के मामले घटने के बाद जो है मंत्रिमंडल ने शिमला, कांगड़ा, मंडी और कुल्लू जिलों में लगाए गए रात्रि कर्फ्यू को हटा दिया है। अंतर्राज्यीय और अंतर जिलों जिला बसों में शत प्रतिशत सीटों पर सवारियों को बैठाने की भी मंजूरी दी गई है। सरकारी कार्यालयों में पहले ही पहले की तरह जो है 6 दिन के कार्य दिवस बहाल कर दिए गए हैं। राज्य चुनाव आयोग के आग्रह पर आंतरिक बैठकों में 50 से अधिक लोगों की अनुमति नहीं देने की शर्त से भी छूट दी गई है। इससे पंचायती राज चुनाव से संबंधित प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रभावी तरीके से चलाने में मदद मिलेगी। 50% क्षमता के साथ अब लग सकेंगी कोचिंग क्लासें। अन्य आयोजकों आयोजनों और समारोहों में 50 लोगों की शर्त में कोई छूट नहीं दी गई है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में मंगलवार को आयोजित बैठक में कोचिंग कक्षाओं को भी 50% क्षमता के साथ जो है आ, साथ शुरू करने की अनुमति दी गई है। बैठक के बाद राज्य आपदा प्रबंधन सेल ने इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिए हैं। अन्य फैसले के क्या हैं तो पीएम यहाँ पे देख लेते हैं। आउटसोर्स से होगी नर्सों की भर्ती, चिकित्सा अधिकारियों को वॉक इन इंटरव्यू से रखा जाएगा। कोचिंग संस्थान शुरू करने के लिए आज जारी होगा एसओपी, ठीक है। और 8 दिन में आएगी कोविड वैक्सीन, हर दिन 30,000 को लगेगा टीका। तो हिमाचल में 8 दिन के भीतर कोविड वैक्सीन पहुंच जाएगी। वैक्सीन पहुंचते ही पहले चरण का टीकाकरण शुरू हो जाएगा। स्वास्थ्य सचिव ने कैबिनेट बैठक में वैक्सीन की तैयारियों को लेकर प्रस्तुति दी है। और पहले चरण में 1.35 लाख फ्रंटलाइन वर्करों को जो है वैक्सीन दी जाएगी। टीकाकरण के लिए 300 सेंटर बनाए जाएंगे। जरूरत पड़ने पर इन्हें बढ़ाया जाएगा। प्रति सेंटर योजना 100 लोगों को टीका लगाया जाएगा। हर सेंटर पर एम्बुलेंस तैनात रहेगी ताकि दिक्कत आए तो व्यक्ति को अस्पताल पहुंच पहुंचाया जा सके। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। प्रदेश में 4 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की मौत, 100 नए मामले, अब तक 938 संक्रमितों की हो चुकी है मौत। तो हिमाचल प्रदेश में जो है यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे कितने मामले आए हैं। तो ये रहा दोस्तों, मंगलवार को प्रदेश में कोरोना वायरस के 100 नए मामले आए हैं। कांगड़ा में 27, चंबा में 14, मंडी में 12, शिमला में सिरमौर में 5, बिलासपुर में 2, सोलन में 15, शिमला में 16, हमीरपुर में 5 और ऊना में 4 मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमितों का कुल आंकड़ा पचपन हज़ार नौ सौ चौदह पहुँच गया है। करीब एक हज़ार चार सौ अठतीस सक्रिय मामले हैं, नौ सौ अठतीस संक्रमितों की मौत हो चुकी है। दोस्तों इसके अलावा आपको एक बात बता दूं कि जितनी भी अपडेट्स होती हैं, ठीक है, कोरोना की अपडेट्स दिन में 3 बार आती हैं, तो सभी मैं जो है अपलोड करता हूं अपने Telegram चैनल के ऊपर। Telegram चैनल का नाम है Bharat updates, ठीक है, तो आप वहां पर विजिट कर सकते हो। Telegram डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से और उसके ऊपर सर्च कीजिए Bharat updates. जितनी भी मैं वीडियोज़ डालता हूँ, वीडियोज़ में जो नोटिफिकेशंस होते हैं या कोरोना की अपडेट होती है या कोई पीडीएफ होते हैं, तो मैं अपने Telegram चैनल पर ही अपलोड उनको करता हूँ। तो Telegram चैनल को आप जो है विजिट कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा आप मुझे ट्विटर के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो, आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपने मेरा दूसरा चैनल Sahil Dhiman blogs सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर सकते हो। ऊपर आई कार्ड में आपको दोस्तों लिंक मैं प्रोवाइड जो है करवा दूंगा, तो I card check कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, बर्ड फ्लू से 336 और पक्षियों की मौत, हैदराबाद से पहुंची टीम। तो मरे पक्षियों को उठाकर ले जा रहे कुत्ते, लोगों में हड़कंप, पक्षियों को खोजने से में जुटी 10 टीमें। तो कांगड़ा जिला के पोंग बांध अभ्यारण्य में बर्ड फ्लू एवियन इन्फ्लुएंजा की पुष्टि के बाद प्रदेश भर में अलर्ट जो है जारी किया गया है। निरीक्षण टीमें गठित कर दी गई हैं, चिड़ियाघरों की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है, झीलों का लगातार निरीक्षण किया जा रहा है। इसी बीच मंगलवार को भी पोंग में 336 और प्रवासी पक्षी मृत मिले हैं। बर्ड बर्ड फ्लू की रोकथाम के लिए हैदराबाद से विशेषज्ञों की टीम जो है पहुंच गई है। यह टीम पोंग बांध एरिया में फ्लू के कारण और उसकी रोकथाम पर काम कर रही है। वहीं क्षेत्र में आवारा कुत्ते मृत पक्षियों को उठाकर ले जा रहे हैं, जिससे चिंता बढ़ गई है। यह कुत्ते रात के समय स्थानीय लोगों के घरों में भी पहुंच रहे हैं, जिससे हड़कंप की स्थिति है। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और मंत्रिमंडल ने भी की मंत्रणा इसको लेकर, ठीक है। और ये कुछ यहाँ पे अपडेट है, वे देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट अपडेट, मकर संक्रांति पर टीकाकरण पर का आगाज, कोरोना योद्धाओं का पंजीकरण जरूरी नहीं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा पूर्वाभ्यास के आधार पर हमारी तैयारी पूरी। सीरम बायोटेक ने कहा देश हित में करेंगे काम। तो कोरोना महामारी के खिलाफ भारत में दुनिया के सबसे बड़े टीकाकरण अभियान की शुरुआत मकर संक्रांति से हो सकती है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने मंगलवार को जो है बताया कि पूर्वाभ्यास से मिले आंकड़ों के आधार पर तैयारी की गई है। यह संकेत दिया गया है कि 13 या 14 जनवरी से प्रक्रिया शुरू हो सकती है, हालांकि आखिरी निर्णय सरकार को लेना है। ठीक, तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है, पूरा आप पढ़ना चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो। नए स्ट्रेन के 20 और मामले कुल अट्ठावन, तो जो नया इसका बदला हुआ रूप है उसके भी 20 नए मामले यहाँ पे आ चुके हैं। टोटल 58 यहाँ पे केसेस इसके हो चुके हैं। ठीक है, हम देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, एचपीयू का कारनामा 100 में से दे दिए 103 अंक। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय एचपीयू के परीक्षा परिणाम पर सवाल खड़े हो गए हैं। बिलासपुर कॉलेज में विवोक रिटेल मैनेजमेंट अंतिम वर्ष के एक छात्र की एनवायरनमेंट साइंस के पेपर में 100 में से 103 अंक मिले हैं। पेपर 100 अंकों का होने के बावजूद मार्कशीट पर 103 अंक दर्शाए गए हैं। पेपर केवल 100 अंक का था, इसमें 70 अंक की थ्योरी और 30 अंक की इंटरनल असेसमेंट थी। एचपीयू द्वारा नवंबर के अंतिम हफ्ते में विवोक का परिणाम जारी किया गया है। छात्र ने कहा कि पहले यह पेपर 70 अंक का था, लेकिन कोरोना काल के दौरान इसे पेपर को जो है 100 अंकों का कर दिया था। परिणाम देखकर हैरान छात्र अब असमंजस में हैं। तो ये कुछ यहाँ पे <laughs> एचपीयू की तरफ से एक मिस्टेक हो गई थी। तो थ्योरी की परीक्षा कुल 70 अंकों की है, मूल्यांकन भी इसी से किया है। फॉर्मूला लगाते कंप्यूटर से कैलकुलेट करने के दौरान गड़बड़ी हुई होगी। एचपीयू इस गलती को सुधारेगा। डॉक्टर जेएस नेगी एचपीयू के परीक्षा नियंत्रक ने ये कहा है कि इसको, ये जो गलती हुई इसको सुधारा जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो ये रही हिमाचल में हिमपात, 5 जिलों में हिमस्खलन का अलर्ट जारी। तो 3 हाईवे समेत 322 सड़कें ठप, आज भी बारिश बारिश बर्फबारी के आसार। यहाँ पे टेम्परेचर देख सकते हो कहाँ पे कितना टेम्परेचर यहाँ पे होगा दोस्तों, ठीक है। तो हिमस्खलन जो है, हिमपात और हिमस्खलन अध्ययन प्रतिष्ठान मनाली ने शिमला, कुल्लू, लाहौल स्पीति, किन्नौर, चंबा जिले में 6 जनवरी तक हिम हिमस्खलन का अलर्ट जारी किया है। उपायुक्तों को एडवाइजरी भी जारी की गई है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के मुताबिक बुधवार को भी प्रदेश में बारिश बर्फबारी का दौर जारी रहने का पूर्वानुमान है। ताज़ा हिमपात और बर्फबारी से नेशनल हाईवे जलोड़ी जोत Rohtang pass N H तीन सौ पाँच स्टेट हाईवे लाहौल स्पीति समेत तीन सौ बाईस छोटी बड़ी सड़कें बंद हो गई हैं, जिससे सबसे ज़्यादा लाहौल स्पीति में एक सौ सतहत्तर, शिमला में तिरासी और किन्नौर में अड़तालीस सड़कें बंद हैं। एच आर टी सी करीब एच आर टी सी के करीब एक सौ पचहत्तर रूट ठप हो गए हैं। एक सौ दस ट्रांसफार्मर बंद होने से बिजली भी गुल है। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है दोस्तों, पूरा आप पढ़ना चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, कैबिनेट आउटसोर्स से की जाएगी नर्सों की भर्ती, तो चिकित्सा अधिकारियों को वोकल इंटरव्यू से रखा जाएगा। कोरोना के चलते मंत्रिमंडल ने आईजीएमसी शिमला, सीएच नालागढ़ और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय टांडा में मेकशिफ्ट अस्पतालों को कार्यशील बनाने का फैसला लिया है। इसके लिए वार्ड सिस्टर, स्टाफ नर्सों और चतुर्थ श्रेणी को कुछ समय के लिए आउटसोर्स भर्ती पर किया जाएगा। चिकित्सा अधिकारियों को वोक इन इंटरव्यू के माध्यम से रखा जाएगा। तो ये भी एक यहाँ पे अपडेट है दोस्तों, ठीक है, देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है, कोचिंग संस्थान शुरू करने के लिए शिक्षा विभाग आज जारी करेगा एसओपी। तो कोचिंग संस्थानों के लिए भी यहाँ पे इन्होंने एक एसओपी जारी करेंगे और यहाँ पे इन्होंने बता दिया है, जो कल मीटिंग थी उसमें कहा है कि 50% जो है क्षमता क्षमता के साथ जो है कोचिंग क्लासेस जो है ओपन हो सकती हैं, चला सकते हैं, खोल सकते हैं। इसके लिए राज्य शिक्षा विभाग की ओर से एसओपी जारी की जाएगी और शिक्षा सचिव ने बताया कि बुधवार को इस बाबत एसओपी जारी कर दी जाएगी, यानी कि आज कोई ना कोई एसओपी यहाँ पे आ जाएगी। विद्यार्थियों को कक्षाओं में बैठाने के लिए उचित दूरी का नियम का पालन करना होगा। ठीक है, तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट्स हैं। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो ये रही हिमाचल विश्वविद्यालय के कर्मियों का चुनावी प्रशिक्षण शुरू, शाखाओं का काम प्रभावित। पंचायती राज और नगर निगम चुनाव को लगाई है कर्मचारियों और अधिकारियों की ड्यूटी। नामांकन वापस लेने का आज है आखिरी मौका। तो पंचायती राज के नगर निकाय के चुनाव के लिए विश्वविद्यालय के करीब 300 कर्मचारियों और अधिकारियों का प्रशिक्षण मंगलवार से शुरू हो गया है। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। ये रही फील्ड असिस्टेंट इलेक्ट्रीशियन सांख्यिकी सहायक भर्ती परीक्षा का परिणाम घोषित। एचपीएसएससी की दोस्तों तरफ से अपडेट है। हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर की तरफ से अपडेट है। तो इन सभी का रिजल्ट जो है घोषित हो चुका है। ठीक है, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों। ठीक है, फील्ड असिस्टेंट इलेक्ट्रीशियन और सांख्यिकी सहायक भर्ती परीक्षा का परिणाम जो दोस्तों घोषित हो चुका है। भर्ती में पास हुए अभ्यर्थियों को 20 जनवरी को राज्य कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय में जो है इवैल्यूएशन के प्रोसेस के लिए जाना होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट है एचपीएसएससी की तरफ से। चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। दोस्तों ये रही पुलिस भर्ती से रिलेटेड एक और अपडेट। तो पुलिस भर्ती की आयु सीमा में दे छूट ठाकुर। तो एनएसयूआई के प्रतिमंडल ने जो है प्रदेश महासचिव के नेतृत्व में युवाओं की मांगों को लेकर मंगलवार को राज्यपाल राज्यपाल बंडारू बंडारू दत्तात्रेय से जो है राजभवन में मुलाकात की। तो अभी दोस्तों इन्होंने भी यहाँ पे मांग की है कि जो पुलिस भर्ती के लिए एज लिमिट है उसको बढ़ाया जाए। ठीक है, और कल भी दोस्तों मैंने एक अपडेट आपको बताई थी, उस उन्होंने भी यही मांग की थी, बट उन्होंने ये कहा था कि अगर नहीं किया गया तो हम जो है राज्यपाल जो है उनके पास जाएंगे। तो फाइनली ये राज्यपाल जी के पास पहुँच गए हैं और उन्होंने उनसे मुलाकात की है राजभवन में। और उन्होंने कहा कि मुख्य रूप से एनएसयूआई ने कहा कि पुलिस कॉन्ट्रैक्ट को कम करने, कोरोना से बने हालात और अंतराल के बाद हो रही भर्तियों में एक साल की छूट देने की मांग यहाँ पे की गई है। यानी कि जो पुलिस की भर्ती है उसमें एक साल की छूट देने की मांग उन्होंने राज्यपाल जी से कर दी है। और पुलिस कर्मचारियों का अनुबंध कार्यकाल आठ साल से कम कर दो साल किया जाए, ये भी इन्होंने यहाँ पे मांग की है। दोस्तों कल मैंने आपको बोला था कि कमेंट करके बताना, ठीक है, तो वो कमेंट किस लिए होता है, क्यों बोलते हैं कि कमेंट करके बताना। एक तो हमको पता चलता है चलता है चल जाता है कि कितने कैंडिडेट जो हैं वो पुलिस भर्ती के लिए मतलब अभी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, एक तो उससे पता चलता है चल जाता है। और दूसरा होता है कि अगर दोस्तों देखो, अगर मैंने कहा था कि आप मतलब होनी चाहिए जो एज लिमिट होनी चाहिए बढ़नी चाहिए, उनको रिलैक्सेशन मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए, तो कुछ ही यहाँ पे सब्सक्राइबर्स के कमेंट आए थे। बाई चांस अगर भाई दोस्तों अगर कोई ऑफिशियल हमारी वीडियो ये देख ले तो फिर ऐसे ठीक रहेगा, तभी मैं आपको बोलता हूँ कि मतलब कमेंट करके बता दिया करो, क्योंकि बाई चांस किसी के मतलब ऑफिशियल जो होंगे, ठीक है, जो भर्ती निकालते हैं, क्योंकि यूट्यूब तो आजकल सभी यूज़ करते हैं, ठीक है, तो उनको कैसे पता चलेगा कि इस अभ्यर्थियों को क्या दिक्कत है, ठीक है, कैंडिडेट्स को क्या दिक्कत है, तो वो भी वीडियोस देखेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हर कोई आजकल कोई यूट्यूब नहीं चलाता, सब यूट्यूब चलाते हैं, यूट्यूब देखते हैं, ठीक है। तो अगर आपने कमेंट किए होंगे तो तभी उनको पता चल पाएगा ना कि अगर किसी को ज़रूरत है इस रिलैक्सेशन की कि नहीं है, ठीक है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप जो है कमेंट करके ज़रूर बताना कि रिलैक्सेशन चाहिए या नहीं चाहिए, होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसलिए ये पर्पज़ से मैं बोलता हूँ, ठीक है, क्योंकि वीडियो कोई भी देख सकता है, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है दोस्तों पुलिस भर्ती से रिलेटेड, और हो सकता है कि एक साल की रिलैक्सेशन यहाँ पे दे दी जाए, बट पूरा तो दोस्तों ऑफिशियल अपडेट में ही पता चल पाएगा, ठीक है। और H P U B Ed counselling से रिलेटेड एक अपडेट है, दो अपडेट्स आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। आज है छः जनवरी, तो एक तो ये बात है कि आज इसकी है लास्ट डेट, ठीक है, अप्लाई करने की। तो आज अगर किसी ने अप्लाई नहीं किया है पहले तो आज याद से यहाँ पे अप्लाई कर लें, ठीक है। क्योंकि अगर ऐसा होता है कई बार, पिछली बार भी ऐसा था कि जैसे फर्स्ट राउंड में आपने अप्लाई नहीं किया, ठीक है, सेकंड में भी नहीं किया, तो या फर्स्ट में कर दिया और आपको याद नहीं थी कि फर्स्ट में अप्लाई करना है या नहीं करना है, ठीक है, आपने नहीं किया, तो वहाँ पे रख लेते हैं कि फिर अगर जो मॉपअप राउंड होता है ना उसमें ये रख देते हैं कंडीशन कि जिन्होंने फर्स्ट काउंसलिंग में अप्लाई किया होगा वही मॉपअप राउंड के लिए आ सकते हैं, ठीक है। तो फिर ये वो शर्त रख देते हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जिन्होंने अप्लाई नहीं किया है वो भी अप्लाई आज कर सकते हैं और कर दें, ठीक है, जल्दी से कर दें। और दूसरी बड़ी बात ये कि अगर फ़ीस आपकी पेमेंट नहीं हो रही तो थोड़ा सा वेट करो, फ़ीस आपकी पे हो जाएगी। अगर फेल्ड आ रहा है तब तो आपको दोबारा करनी पड़ेगी, अगर इनकम्प्लीट आ रहा है या वहाँ पे मतलब कोई कुछ शो नहीं हो रहा तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि वो इनकम्प्लीट है, मतलब अभी तक पेमेंट आपकी नहीं हुई है। और जब तक आपकी पेमेंट नहीं होगी तब तक आपका नेक्स्ट स्टेप जो है ओपन नहीं होगा, नेक्स्ट पेज ओपन नहीं होता, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पे आपको बताना था कि बीएड के लिए ज़रूर से अप्लाई कर दें अगर आप अभी तक नहीं किया है। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.